हेलो स्टूडेंट्स, कैसे सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा Mathematics का चैप्टर 6 जिसका नाम है Factorisation of algebraic expressions, इसका हम Practice Set 6.1 करने वाले हैं। तो देखो 6.1 जो है Practice Set और ये जो चैप्टर है ये हमने ऐसा सिमिलर टाइप का 7th स्टैंडर्ड में किया है, फैक्टराइजेशन करना हमने सीखा था, ठीक है। तो यहाँ पर भी उसी तरीके से है, खाली थोड़ा सा एडवांस वर्जन आएगा आपको, जो बहुत ही ईजी है, मैं आपको समझाऊंगा, अच्छे से समझेगा, टेंशन मत लो, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन क्या है, फैक्टराइज। इसमें क्या बोले, x square plus nine x plus eighteen, इसको फैक्टराइज करना है। तो देखो ये क्या है, यहाँ पे तीन टर्म है, एक दो तीन, इसको हम क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल, ठीक है। देखो कैसे रहेगा, यहाँ पे ए एक्स स्क्वायर, देखो ये क्या है, a x square plus b x plus c, ये फॉर्म में रहेगा। मतलब कि यहाँ पर हमारा क्या रहेगा, एक कोएफिशिएंट रहेगा, एक वेरिएबल रहेगा, ठीक है, यहाँ पर, और उसका स्क्वायर रहेगा। और दूसरे वाले में कोएफिशिएंट और वेरिएबल, और जो तीसरा वाला जो रहेगा वो सिर्फ हमारा कोएफिशिएंट रहेगा। इस टाइप को आपको दिया रहेगा फैक्टराइज करने के लिए। तो कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूं। देखो सबसे पहले हमें यहां पर करना क्या है, आपको इसको फैक्टराइज करने के लिए सबसे पहले आपको स्क्वायर, जो आपका यहाँ पर ये स्क्वायर जो टर्म है इसका कोएफिशिएंट, कोएफिशिएंट मतलब क्या, जो नंबर रहता है, जैसे कि 1 9 18, इसको हम कोएफिशिएंट बोलते हैं। तो स्क्वायर टर्म का कोएफिशिएंट क्या है, कुछ भी नहीं, मतलब 1 है, ठीक है। <coughs> यहाँ पर हम 1 लिखेंगे, 1, ओके। और देखो इसका मल्टीप्लाई बाय जो आपका कांस्टेंट टर्म है इसको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो स्क्वायर का कोएफिशिएंट 1 था और कांस्टेंट टर्म क्या है हमारा 18 है, जहां पर कोई वेरिएबल नहीं है, तो ये 18 है, तो 1 मल्टीप्लाई बाय 18 ऐसे आपको करना है। तो आपको क्या मिलेगा, इक्वल टू 1 मल्टीप्लाई बाय 18 क्या आपको मिलेगा 18, ठीक है, 18 मिला। अब आपको क्या करना है, देखो इसका आपको क्या करना है, 18 का आपको फैक्टर निकालना है। आपको ऐसा फैक्टर निकालना है, दो ऐसा फैक्टर जिसका, जिसको ऐड करके या सब्ट्रैक्ट करके आपका आंसर प्लस नाइन आना चाहिए। तो चलो 18 का फैक्टर देखते हैं हमें क्या क्या मिलेगा। देखो सबसे पहले टू नाइन ज़र क्या होता है, 18 होता है, ठीक है। तो यहां पर जो आपको ये फैक्टर मिला है तो टू प्लस नाइन क्या होता है, 11 होता है, जो 9 नहीं आ रहा है, और 9 अगर नाइन माइनस टू करोगे तो आपको 7 मिलेगा, तो हमें ये नहीं मिल रहा है। तो अगला देखो क्या हो जाएगा, एक देखो 6 मल्टीप्लाई बाय 3 क्या होता है, 18 होता है। तो देखो 6, अब देखो इसको ऐड करके या सब्ट्रैक्ट करके हमें प्लस नाइन मिलता है क्या, तो 6 प्लस 3 क्या होता है आपका 9 होता है। तो देखो यहाँ पे हमें 9 मिल जाएगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि हम 6 प्लस 3 लिखेंगे तो 9 होगा। तो देखो हमारा यहाँ पर नंबर क्या है, प्लस नाइन में है, ठीक है, क्या है, प्लस नाइन है, ओके। तो हमें जो लिखना है हम कैसे लिखेंगे, 6, मतलब ये प्लस सिक्स रहेगा और ये प्लस थ्री। तो जो हमें ये फैक्टर मिला है तो इसको जब प्लस सिक्स प्लस थ्री जब दोनों को ऐड करेंगे हमें 9 मिलने वाला है। तो हम कैसे इसको लिख सकते हैं, अब ध्यान से देखो, हम यहां पर लिखेंगे x square ये x square as it is आएगा। फिर देखो यहाँ पर हम क्या लिखने वाले हैं, प्लस ये नाइन की जगह हम क्या लिखने वाले हैं, प्लस सिक्स प्लस थ्री, तो प्लस सिक्स एक्स नाइन की जगह और प्लस थ्री एक्स ये नाइन की जगह, ठीक है, हो गया। और लास्ट में plus eighteen as it is. अब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, ध्यान से देखो, हम यहाँ पे दो दो का क्या बना लेंगे, सेट बना लेंगे। ये एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर और ये x square plus six x और ये थ्री एक्स प्लस एटीन, दोनों का सेट बना लिया हमने। अब हम क्या करने वाले हैं, इसको आगे सॉल्व करेंगे, इक्वल टू का साइन यहाँ पर देखो ऐसे रहेगा। तो आगे सॉल्व करते टाइम अब देखो ये x square plus six x में से आप क्या कॉमन निकाल सकते हो, दोनों में क्या कॉमन है, एक्स एक्स दोनों के पास आ रहे हैं, तो एक्स आ जाएगा ब्रैकेट के बाहर और ब्रैकेट के अंदर क्या आ जाएगा, देखो जब ये एक्स स्क्वायर है तो हमने एक्स ब्रैकेट के बाहर लिया तो अंदर क्या आएगा, सिर्फ एक्स आ जाएगा, क्योंकि एक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स क्या होगा, एक्स स्क्वायर होता है। फिर क्या है, प्लस का साइन। अब देखो हमने एक्स बाहर लिया है तो प्लस ये क्या था, सिक्स एक्स था, तो एक ही एक्स था तो एक एक्स जब बाहर आ गया तो अंदर क्या बचेगा, सिर्फ प्लस सिक्स बचेगा, समझे आप। अब उसके बाद क्या, बीच में प्लस का साइन है तो यहाँ पर हम प्लस का साइन दे देंगे। और अब देखो इन दोनों में से हमें कॉमन निकालना है, तो देखो क्या कॉमन है, यहाँ पे एक्स, यहाँ पर एक्स नहीं है, लेकिन यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर एटीन है, तो देखो थ्री सिक्स जार क्या होता है, एटीन होता है, तो मतलब कि थ्री कॉमन बाहर आ सकता है। तो हम थ्री को कॉमन लिए, ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, जब ये थ्री बाहर आ गया तो अंदर क्या बचा, सिर्फ एक्स प्लस का साइन। अब देखो थ्री बाहर है तो अंदर एटीन की जगह हम क्या लिखेंगे, तो थ्री किससे मल्टीप्लाई होके एटीन आता है, थ्री नाइन जार, सॉरी थ्री नाइन जार मैं बोल रहा हूँ, थ्री सिक्स जार एटीन होता है, थ्री नाइन जार नहीं, थ्री सिक्स जार एटीन होता है, तो यहाँ पे थ्री सिक्स जार आपका एटीन हो जाएगा। क्लियर। तो हमें क्या मिल रहा है यहाँ पर, x, x plus six plus three x plus six. अब हमें क्या करना है, देखो ये जो एक्स प्लस सिक्स है, एक्स प्लस सिक्स, इसको हम क्या करेंगे, ये दोनों को एक बार यहां पर लिख देंगे, एक्स प्लस सिक्स एक बार लिख दिया, ठीक है, ये दोनों को कॉमन लिख दिया। और उसके बाद ये जो ब्रैकेट के बाहर है इन दोनों को अंदर ले लेंगे, तो यहां पर क्या है, एक्स है प्लस थ्री है, तो प्लस थ्री। इतना सिंपल है, ऐसे आपको सॉल्व करना है। बताओ एक्स देखो एकदम एक झटके में आप सॉल्व कर लिए। तो इस तरीके से आपको बाकी सारे भी सॉल्व करने हैं, ठीक है। चलो अभी चलते हैं सेकंड वाले पर। तो देखो आपको अभी सेकंड में क्या दिया गया है, ध्यान से देखो। तो यहाँ पर सेकंड में आपको दिया है x square minus ten x plus nine. तो अभी सिंपली हमें क्या करना है, सबसे पहले जो स्क्वायर का कोएफिशिएंट है मल्टीप्लाई बाय जो हमारा यहाँ पर कांस्टेंट टर्म है, ये मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो स्क्वायर के पास कुछ भी नहीं, मतलब वन है, तो वन मल्टीप्लाई बाय नाइन क्या होगा, यहाँ पर देखो हम लिखते हैं, यहाँ पर वन मल्टीप्लाई बाय नाइन क्या होता है, नाइन ही रहेगा।
ठीक है? अगर यहाँ पे कोई नंबर है टू थ्री फोर तो वो नाइन से मल्टीप्लाई होता है। फिलहाल स्क्वायर के पास कुछ भी नहीं मतलब वन है तो one multiply by constant term nine है तो one multiply by nine nine रहेगा। अब हमें क्या करना है? इसका फैक्टर निकालना है नाइन का, और हमें वो फैक्टर को ऐड करके या सब्ट्रैक्ट करके हमें माइनस टेन मिलना चाहिए। क्लियर? तो चलो देखते हैं कैसे होगा। नाइन का फैक्टर क्या क्या रहता है? क्या रहता है? वन मल्टीप्लाई बाय नाइन क्या होता है? नाइन होता है। ठीक है, क्या हो जाएगा आपका? नाइन। तो अगर आप यहां पर देखोगे वन मल्टीप्लाई बाय नाइन क्या नाइन है, तो इसको हम ऐड या सब्ट्रैक्ट करके क्या कर सकते हैं? टेन ला सकते हैं। तो देखो वन प्लस नाइन क्या होता है? टेन होता है। तो यहां पर देखो हम ये माइनस टेन की जगह पर क्या, माइनस टेन की जगह पर क्या लिख सकते हैं हम बताओ? वन और नाइन, जब इनको ऐड करेंगे हमें मिलेगा टेन। लेकिन हमें क्या चाहिए? माइनस का साइन चाहिए, माइनस टेन हमारा आंसर आना चाहिए। तो इसके लिए हमें क्या करना है? माइनस वन माइनस नाइन लिखना लिखना पड़ेगा। तो माइनस माइनस मिलके क्या होते हैं? प्लस। तो वन प्लस नाइन क्या हो जाएगा? टेन होगा, लेकिन साइन ऑफ ग्रेटर नंबर, तो दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है? नाइन बड़ा है, तो इसके लिए माइनस टेन हमारा आंसर आएगा। समझे? हमने माइनस माइनस क्यों लिखा? ताकि हमारा आंसर माइनस टेन में आए। तो अब हम चलो सॉल्व करते हैं। यहाँ पर इक्वल टू का साइन क्या है? एक्स स्क्वायर। अब ये माइनस टेन की जगह हम ये लिखने वाले हैं माइनस वन, तो माइनस वन मतलब कि माइनस एक्स आप सिर्फ लिख सकते हो। वन मतलब लिखने की जरूरत नहीं ना, जैसे हम देखते हैं कि कुछ भी नहीं समझ लो वन है, तो माइनस एक्स और माइनस नाइन एक्स। देखो ये माइनस एक्स, उसके बाद माइनस नाइन एक्स, तो माइनस माइनस मिलके प्लस, तो वन प्लस नाइन होगा टेन एक्स मिल जाएगा, लेकिन साइन क्या रहेगी? ग्रेटर नंबर की, तो माइनस टेन एक्स मिलेगा। सिंपल कर दिया हमने। आगे आपका क्या है? यहाँ पर प्लस का साइन और नाइन। अब हम क्या करने वाले हैं? दो दो का हम सेट बना लेते हैं। क्या रहेगा? देखो एक्स स्क्वायर प्लस एक्स और minus nine x plus nine, ये सेट बन गया। अब हमें क्या कर, हम क्या करेंगे? सबको ब्रैकेट में लेंगे। ये देखो ये क्या है, पहला क्या है? एक्स स्क्वायर माइनस एक्स है, तो इसमें से कॉमन क्या आ जाएगा? दोनों के पास क्या कॉमन है? देखो एक्स एक्स, तो एक्स बाहर आएगा, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा? इसके पास दो एक्स था, देखो एक्स स्क्वायर था, एक एक्स बाहर आया तो अंदर बचा सिर्फ एक एक्स, माइनस का साइन, अंदर वाला एक ही एक्स था तो वो बाहर आ गया, तो क्या बचेगा? सिर्फ यहां पर वन ही बचेगा, क्योंकि एक्स मल्टीप्लाई बाय वन क्या होगा? एक्स ही रहेगा। समझे आप कैसा हुआ? अब आगे देखो, आगे क्या है, यहां पर यहां पर क्या है, अब हमें इसमें से भी कॉमन लेना पड़ेगा। तो क्या कॉमन है दोनों में? एक्स एक्स तो दोनों के पास नहीं है, सिर्फ एक ही एक्स है, लेकिन नाइन देखो दोनों के पास है, तो हम क्या करेंगे? नाइन को बाहर ले लेंगे, ये माइनस नाइन जो है ये कॉमन ले लेंगे हम, ठीक है। ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा बताओ? ब्रैकेट के अंदर आपका आएगा, जब नाइन बाहर आ गया तो अंदर क्या बचा? सिर्फ एक्स बचा, ठीक है, एक्स बचा। अब यहाँ पर देखो हमने क्या किया है, माइनस नाइन को बाहर लिया था, ठीक है, तो यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, ये नाइन बाहर आ गया ना, तो ब्रैकेट के अंदर minus nine, sorry minus nine नहीं, माइनस वन बचेगा। कैसे? आप बोलोगे सर यहाँ पर तो प्लस था, क्योंकि देखो ये जब ब्रैकेट ओपन होगा तो ये माइनस प्लस मिलके मिलके माइनस नाइन एक्स बनेगा, और ये जब इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये माइनस है, ये माइनस मिलके प्लस होगा, ठीक है, तभी हमें प्लस नाइन मिलेगा। इसके लिए जब भी आप ब्रैकेट के बाहर माइनस लोगे ना तो ब्रैकेट के अंदर जो भी साइन रहेगी उल्टी हो जाएगी। देखो इसके पास माइनस था तो ब्रैकेट के अंदर प्लस आ गया, इसके पास प्लस था ब्रैकेट के ब्रैकेट के अंदर माइनस आ गया। कब होगा? जब ब्रैकेट के बाहर माइनस रहेगा तो। क्लियर, समझ गए आप? चलो आगे करते हैं। इक्वल टू का साइन। अब हम क्या करेंगे, देखो ध्यान से, ये जो क्या है x minus one, x minus one, तो इसको हम कॉमन ले लेंगे, एक्स माइनस वन, और बाकी जो ब्रैकेट के बाहर है उसको ब्रैकेट के अंदर लेंगे एक्स, तो यहाँ पर एक्स माइनस नाइन, तो माइनस नाइन। बताओ सिंपल था कि नहीं एकदम? ये वाला भी हो गया, सेकंड वाला भी हमारा हो गया। अब चलते हैं थर्ड वाले पर, देखते हैं थर्ड में क्या दिया गया हमें। तो यहाँ पर देखो थर्ड में आपको क्या दिया गया है, तो यहाँ पर हमें थर्ड में दिया गया है क्या है, y square, y square plus twenty four y plus hundred and forty four. तो इसको फैक्टराइज करना है। तो क्या स्टेप है, सबसे पहले जो स्क्वायर टर्म है हमारा उसका कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई बाय जो हमारा कांस्टेंट टर्म है, तो कांस्टेंट टर्म क्या है हंड्रेड एंड फोर्टी फोर, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो कैसे करेंगे हम, ध्यान से देखो, स्क्वायर टर्म के पास कुछ भी नहीं, मतलब वन है, तो वन मल्टीप्लाई बाय क्या है ये वाला हमारा कांस्टेंट टर्म 144, तो 144 इक्वल टू हमें क्या मिलेगा 144। अब आपको करना क्या है, आपको इसका फैक्टर निकालना है 144 का, और एक ऐसा नंबर आना चाहिए, ऐसा फैक्टर जिनको हम ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें प्लस ट्वेंटी फोर मिलना चाहिए। क्लियर, समझ गए आप? तो चलो 144 का फैक्टर क्या-क्या होता है देखते हैं। सबसे पहले आप देखोगे one multiply by hundred and sorry hundred and forty four जब आप करोगे तो आपको मिलेगा हंड्रेड एंड फोर्टी फोर, लेकिन इन दोनों को ऐड या सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको ट्वेंटी फोर मिलने नहीं वाला है। तो दूसरा क्या आएगा, देखो यहाँ पर ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व क्या होता है आपका हंड्रेड एंड फोर्टी फोर होता है, ठीक है। तो जब आप ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व करोगे क्या मिलेगा आपको, ट्वेंटी फोर मिलेगा। तो इसका मतलब कि हम ऐसा लिख सकते हैं कि हमारा ट्वेंटी फोर लाने के लिए, ट्वेंटी फोर लाने के लिए प्लस ट्वेंटी फोर लाने के लिए हमें लिखना पड़ेगा ट्वेल्व ट्वेल्व, ये दोनों को क्या साइन क्या देना पड़ेगा, दोनों को प्लस प्लस, तो ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व हमें ट्वेंटी फोर मिलेगा। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, ट्वेल्व लिखेंगे, ट्वेंटी फोर की जगह प्लस ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व लिखेंगे। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा इक्वल टू का sign y square plus twelve y ट्वेल्व वाई इसकी जगह लिख रहे हैं, उसके बाद प्लस वापस twelve y plus twelve y, फिर लास्ट में प्लस हंड्रेड एंड फोर्टी फोर, इसकी जगह हमने ये लिखा है, बाकी सब एज इट इज आ गया सेम, ठीक है। अब क्या करना है आपको, दो दो का सेट बना लेना है। तो देखो इसका सेट बनेगा और इसका सेट बनेगा, ठीक है, दो दो का सेट बन गया। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर इन दोनों को कॉमन लेना है दोनों में से। सबसे पहले क्या है, y square plus twelve y, तो दोनों में से क्या कॉमन आएगा, दोनों के पास वाई वाई है तो वाई बाहर कॉमन आ जाएगा, ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, वाई स्क्वायर मतलब दो वाई था, टू था ना, तो एक वाई बाहर गया तो अंदर सिर्फ एक वाई बचा, प्लस ट्वेल्व वाई का वाई बाहर आ गया तो अंदर सिर्फ ट्वेल्व बचा, हो गया इतना। अब, अब ये वाले को हम करने वाले, तो प्लस क्या हम बाहर कॉमन ले सकते हैं, दोनों के पास क्या है, देखो वाई तो दोनों के पास है नहीं, तो हम सिर्फ ट्वेल्व, देखो ट्वेल्व को बाहर जब आप लोगे तो ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व होता है और ट्वेल्व ट्वेल्व ज़ार हंड्रेड एंड फोर्टी फोर होता है, ठीक है। तो हम ये प्लस ट्वेल्व को बाहर कॉमन ले लेंगे तो अंदर सिर्फ वाई बचा यहाँ पर, और यहाँ पर क्या रहेगा प्लस किससे मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड एंड फोर्टी फोर मिलेगा जब हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर बाहर प्लस का साइन है तो अंदर के साइन चेंज नहीं होंगे, अगर यही माइनस का साइन रहता ना तो दोनों का साइन उल्टा हो जाता, माइनस माइनस हो जाता प्लस की जगह। क्लियर? चलो आगे चलते हैं अभी। अब हमें यहाँ पर करना क्या है, ये जो ब्रैकेट वाला है देखो y plus twelve y plus twelve, दोनों को यहाँ पर कॉमन लिख देना है वाई प्लस ट्वेल्व, और जो ब्रैकेट के बाहर है इनको अंदर ले लेंगे तो कैसे रहेगा वाई प्लस ट्वेल्व। तो हमें यहाँ पर क्या मिल गया बताओ, y plus twelve y plus twelve, तो ये हमें मिल रहा है यहाँ पर perfect square of y plus twelve मिल गया है, ठीक है। ये परफेक्ट स्क्वायर है वाई प्लस ट्वेल्व का, वाई प्लस ट्वेल्व के जब स्क्वायर निकालोगे तो आपको वही मिलेगा। अब चलते हैं हम फोर्थ वाले पर, देखते हैं फोर्थ में हमें क्या दिया गया है। तो यहाँ पर देखो फोर्थ में आपको क्या दिया है, तो यहाँ पर फोर्थ में आपको दिया गया है five y square plus five y minus ten. तो यहाँ पर अगर आप एक चीज ध्यान दोगे तो यहाँ पर देखो फाइव फाइव फाइव, सब में फाइव फाइव एक कॉमन आ रहा है। क्या करने वाले हैं, फाइव जो है सबका कॉमन ले लेंगे। तो देखो यहाँ पर फाइव ब्रैकेट के अंदर क्या बच जाएगा, जब हमने फाइव बाहर लिया है तो अंदर सिर्फ वाई स्क्वायर बचा, प्लस इसका फाइव बाहर आ गया तो सिर्फ, सिर्फ वाई बचा, और ये माइनस देखो टेन कब आएगा, फाइव का टेबल आप पढ़ो, टेन कब आता है, फाइव ज़र फाइव, फाइव टू ज़र टेन, तो अंदर सिर्फ टू बचा। अब हमें क्या करना है, जो ब्रैकेट के अंदर है इसको हमें फैक्टराइज करना है। तो कैसे करेंगे, जैसे हम करते हैं वैसे ही करना है। तो वाई स्क्वायर के पास कौन सा है कोएफिशिएंट बताओ, कुछ भी नहीं, मतलब वन है, और मल्टीप्लाई बाय कांस्टेंट टर्म क्या टू है, तो one multiply by minus two, तो आपका क्या आएगा बताओ, वन मल्टीप्लाई बाय टू आपका क्या आएगा, तो यहाँ पर हम करते हैं वन मल्टीप्लाई बाय टू, हमें मिल रहा है टू। तो हमें अब करना क्या है, मतलब कि टू का हमें क्या करना है, फैक्टर निकालना है और उसको ऐड करके सब्ट्रैक्ट करके वन आना चाहिए। तो देखो टू का फैक्टर क्या होता है, तो वन मल्टीप्लाई बाय टू क्या होता है बताओ, वन मल्टीप्लाई बाय टू आपका होता है टू। तो ये फैक्टर निकाल लिया। तो देखो हम वन प्लस टू करेंगे तो क्या आएगा, थ्री आएगा। लेकिन अगर हम ये टू से वन को माइनस करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, टू से वन को माइनस करेंगे तो हमारे पास वन आएगा, है कि नहीं, वन मिलेगा ना। तो मतलब हम टू माइनस वन कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये हो गया कि हम ये जो वन है, क्या है वहाँ यहाँ पर प्लस वन, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, जब one multiply by two, two आ रहा है तो ये फैक्टर को हम कैसे लिखेंगे, जब हम टू माइनस वन करेंगे तो हमें वन मिलेगा, ये प्लस में रहेगा ये माइनस में, तो टू माइनस वन क्या होगा, वन होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम इसकी जगह इक्वल टू का साइन फाइव ब्रैकेट के बाहर ही रहेगा, ये y square as it is. अब देखो ये प्लस वाई वन वाई है समझ लो, इसकी जगह क्या आ जाएगा, प्लस टू वाई और माइनस वन वाई। तो plus two y minus one y क्या हो जाता है, सिर्फ वाई होता है। तो देखो हो गया ना, ये हमने निकाल लिया, क्योंकि देखो हमने यहाँ पर प्लस क्यों डाला है। आप में से अगर कुछ लोग के दिमाग, दिमाग में ये डाउट आया होगा कि सर अगर हम इसकी जगह माइनस डाल दे, इसकी जगह प्लस डाल दे तो भी तो हमारा आंसर वन ही आने वाला है, लेकिन हमें क्या चाहिए, प्लस वन में चाहिए। तो इसके लिए हमें जो प्लस है ग्रेटर नंबर पर डालना पड़ेगा, तो हम इसके लिए टू पर डाल रहे हैं, तभी हमें आंसर प्लस वन में मिलेगा जब ये माइनस करेंगे तो। क्लियर। लास्ट में क्या माइनस टू, तो यहाँ पर माइनस टू। अब हमें क्या करना है, अगले स्टेप में कॉमन कॉमन ये टर्म ले लेना है। तो देखो ये हम पहले इसको ले लेंगे और ये इसको ले लेंगे, दो कॉमन सेट बना लिया हमने, दो सेट बना लिया, इक्वल टू का साइन, फाइव ब्रैकेट के बाहर और ये ब्रैकेट के अंदर क्या आ जाएगा देखो ध्यान से। अब ये जो वाई स्क्वायर और प्लस टू वाई, इसमें से क्या आप करोगे, कॉमन बाहर निकालोगे तो कौन सा निकलेगा बताओ। आ, ये देखो वाई और वाई दोनों के पास एक एक वाई है, बाकी कोएफिशिएंट में तो अलग अलग है, टू है और वन है, तो कोएफिशिएंट कॉमन नहीं आएगा, सिर्फ हमारा क्या वेरिएबल आएगा। तो वाई बाहर लेते हैं कॉमन, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, दो वाई था तो एक वाई बाहर एक वाई अंदर, प्लस ये एक ही वाई था तो एक वाई बाहर आ गया तो अंदर सिर्फ टू बचता है। क्लियर। अब यहाँ पर क्या माइनस, अब देखो ये दोनों के पास क्या है, वाई तो दोनों के पास है नहीं, सिर्फ वन वन, हम सिर्फ वन कॉमन ले सकते हैं, तो माइनस वन बाहर ले लेंगे हम कॉमन। अब अंदर क्या बचेगा, जब माइनस वन बाहर आया तो अंदर सिर्फ वाई बचा। अब देखो ये मैंने आपको क्या बोला है, अगर ब्रैकेट के बाहर माइनस का साइन रहे तो अंदर वाला साइन उल्टा हो जाता है। तो देखो माइनस था ना यहाँ पर, तो इसलिए हमें प्लस मिला। अब यहाँ पर माइनस टू है तो यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, प्लस टू।
ठीक है? तो minus one multiply by y क्या होगा? माइनस वन वाई हो जाएगा। फिर minus one multiply by two क्या होगा? माइनस टू हो जाएगा। तो इसके लिए हमने ब्रैकेट के अंदर साइन उल्टा हो जाता है हमारा। तो अब हम क्या करेंगे? अब हम अगले स्टेप में इक्वल टू का sign five as it is. देखो अभी यहाँ पर क्या होने वाला है, जो ये दोनों ब्रैकेट का y plus two y plus two, इसको हम यहाँ पर लिख देंगे वाई प्लस टू, और फिर इसके बाद जो ब्रैकेट के बाहर है वाई माइनस वन, इसको ब्रैकेट के अंदर ले लेंगे वाई माइनस वन, और लास्ट में हम क्या करेंगे, ब्रैकेट को ओपन कर देंगे। कैसे? देखो इक्वल टू का sign five y plus two y minus two, इस तरीके से आपको लिख देना है लास्ट में, ठीक है, ब्रैकेट को ओपन करके। तो यहाँ पर हमें सॉरी वाई माइनस टू नहीं है, देखो वाई प्लस टू है और वाई माइनस वन है, ठीक है, गलती से लिख दिया था, वाई माइनस वन है, ओके। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, हमारा फोर्थ वाला भी सॉल्व कर लिया है। अब हम क्या करने वाले हैं, जाने वाले हैं फिफ्थ वाले पर। तो देखो एकदम सिंपल सिंपल सब है ना, ऐसे ही आपको सॉल्व करना है। चलो देखते हैं फिफ्थ पर हमें क्या दिया गया, p square minus two p minus thirty five, इसको हमें क्या करना है, फैक्टराइज करना है, सेम मेथड से जैसे हम करते आए हैं। तो यहाँ पर क्या करना है, पी स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या, कुछ भी नहीं, मतलब वन है, मल्टीप्लाई बाय कॉन्स्टेंट टर्म क्या थर्टी फाइव है, तो क्या रहेगा one multiply by thirty five, हमें क्या मिलेगा थर्टी फाइव। अब थर्टी फाइव का हमें क्या करना है, फैक्टर निकालना है। तो देखो one multiply by thirty five क्या होता है, थर्टी फाइव होता है, लेकिन क्या वन प्लस थर्टी फाइव आपको टू पी टू मिलेगा, नहीं टू नहीं मिलेगा, थर्टी सिक्स मिलेगा। थर्टी फाइव में से वन माइनस भी करोगे तो हमें थर्टी फोर मिलेगा, इससे नहीं होगा। फिर आगे क्या है, देखो फाइव मल्टीप्लाई बाय सेवन आपका क्या होता है, थर्टी फाइव होता है। तो देखो फाइव प्लस सेवन के आपको ट्वेल्व मिलेगा, लेकिन अगर आप सेवन माइनस फाइव करोगे आपको क्या मिलेगा, टू मिलेगा। तो मतलब हमें टू मिल सकता है अगर हम सेवन माइनस टू करें तो। हमें माइनस क्या है हमारा, माइनस टू लाने के लिए हम सेवन को टू से माइनस करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक और चीज है, आपको माइनस टू में आंसर चाहिए। माइनस टू में अगर आंसर चाहिए तो आपको प्लस वाली साइन छोटे नंबर पे, माइनस वाली साइन बड़े नंबर पे डालना पड़ेगा। सॉरी ये टू नहीं रहेगा, फाइव रहेगा, ठीक है। ये देखो सेवन माइनस फाइव करेंगे ना तब हमें टू मिलेगा। तो हमें क्या चाहिए, माइनस टू में नंबर चाहिए, ठीक है। तो माइनस टू में अगर आपको नंबर चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, प्लस वाली साइन छोटे नंबर पे, माइनस वाली साइन बड़े नंबर पे। तो ये माइनस सेवन आएगा और ये क्या आएगा, ये प्लस फाइव आएगा, प्लस। तो इसका मतलब हमें हम कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर इक्वल टू का साइन पी स्क्वायर, अब माइनस टू पी की जगह क्या, minus seven p plus five p, ठीक है, आगे माइनस थर्टी फाइव। भाई अगले स्टेप पे हमें क्या करना है, दो सेट बना लेना है, एक इसका और एक इसका। अभी हमें दोनों में से कॉमन निकालना है। तो पी स्क्वायर और पी दोनों में क्या क्या कॉमन है, देखो पी एक दो इसके पास, इसके पास एक है, तो पी कॉमन आ जाएगा, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, एक पी बाहर गया तो एक पी अंदर, माइनस देखो एक ही पी तो बाहर चला गया तो अंदर सिर्फ सेवन बचेगा। उसके बाद क्या है प्लस, अब देखो पी तो दोनों के पास है नहीं, लेकिन फाइव इधर है और देखो यहाँ पर थर्टी फाइव है, तो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव होता है, तो दोनों में से फाइव कॉमन आ जाएगा, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा? फाइव बाहर गया तो बाहर अंदर सिर्फ़ पी बचा, माइनस किससे मल्टीप्लाई करोगे थर्टी फाइव मिलेगा, फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव। ओके, अब इक्वल टू का साइन। अगले स्टेप में क्या करना है हमें, ये दोनों जो है जो कॉमन ले लेना, पी माइनस सेवन, और जो ब्रैकेट के बाहर है वो अंदर ले लो, पी प्लस फाइव, तो पी प्लस फाइव। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। ये इतना ईजी है फिफ्थ वाला, ठीक है। चलो अभी चलते हैं सिक्स वाले पर, देखते हैं सिक्स में हमें क्या दिया गया है। तो ध्यान से देखो सिक्स में आपको क्या दिया गया है। तो सिक्स में आपको दिया गया है यहाँ पर P square minus seven P minus forty four. तो हमें सेम स्टेप फॉलो करना है जो हमने पहले किया है। इसका कोएफिशिएंट क्या है स्क्वायर वाले का, वन है, कुछ भी नहीं मतलब वन है, मल्टीप्लाई बाय कॉन्स्टेंट टर्म क्या है फोर्टी फोर है, तो वन यहाँ पर हम लिखेंगे one multiply by forty four equal to हमें मिल रहा है फोर्टी फोर। अब इसका हमें क्या करना है, फैक्टर निकालना है। तो देखो इलेवन मल्टीप्लाई बाय फोर क्या आता है आपका फोर्टी फोर। तब देखो इलेवन प्लस फोर आपका क्या हो जाएगा, फिफ्टीन होता है, तो हमें क्या चाहिए, सेवन चाहिए, लेकिन इलेवन माइनस फोर करोगे क्या आपको मिलेगा, सेवन मिलेगा। इसका मतलब हम यहाँ पर तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं इलेवन माइनस फोर, लेकिन देखो हमें आंसर क्या चाहिए, माइनस सेवन में चाहिए। किसमें चाहिए, माइनस सेवन में। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो जो छोटा नंबर है उस पर हमें प्लस की साइन डालना है और बड़े नंबर पर माइनस की साइन। तो छोटा नंबर कौन सा है, फोर है, तो ये प्लस आएगा, और बड़ा नंबर कौन सा है, इलेवन है, तो ये माइनस आएगा। ठीक है, क्लियर हो गया। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, इक्वल टू पी स्क्वायर। अब यहाँ पर क्या आएगा, minus eleven P minus eleven minus eleven P, ठीक है, और क्या है प्लस फोर पी, तो plus four P minus forty four. अब इसको सॉल्व करते हैं आगे, क्या हमें मिलेगा, देखो क्या है, हम अब दो दो का सेट बना लेंगे। तो देखो ये होगा और ये होगा, तो अभी इसमें से कॉमन निकालते हैं। तो देखो दोनों के पास क्या है, इसके पास दो पी है, इसके पास एक पी है, तो पी कॉमन आ गया। ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, पी स्क्वायर मतलब दो पी था, एक पी बाहर आया तो एक पी अंदर, माइनस एक ही पी था वो बाहर चला गया तो अंदर सिर्फ इलेवन बचा, यहाँ पे प्लस का साइन। अब देखो यहाँ पर पी है, यहाँ पर नहीं है, तो हम सिर्फ बाहर क्या कॉमन लेंगे, इसका फोर अगर बाहर लेंगे तो ये फोर्टी फोर, तो फोर मल्टीप्लाई बाय इलेवन क्या होता है, फोर्टी फोर होता है। तो इसका मतलब ये हुआ हम फोर बाहर कॉमन ले सकते हैं, और ये इसका फोर बाहर गया तो अंदर सिर्फ पी बचा, और माइनस कितने से आप मल्टीप्लाई ऊपर करोगे आपको फोर्टी फोर आएगा, जब हम इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, अगले स्टेप में क्या करेंगे, P minus eleven, P minus eleven, इसको हम कॉमन ले लेंगे, और जो ब्रैकेट के बाहर है पी प्लस फोर ब्रैकेट के अंदर ले लेंगे, तो पी प्लस फोर, ये हो गया, हमने फैक्टराइज कर दिया है सिक्स वाले को। इस तरीके से आपको करना है। ठीक है, तो क्या हमें मिला है, पी माइनस इलेवन और पी प्लस फोर। अब चलते हैं हमारे सेवेंथ वाले पर, देखते हैं सेवेंथ में हमें क्या दिया गया है। तो यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर देखो आपको सेवेंथ में क्या दिया गया है, M square minus twenty three M plus one twenty. तो इसका हमें क्या करना है, फैक्टराइज करना है। ठीक है, तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें जो ये स्क्वायर वाला टर्म है इसका जो कोएफिशिएंट रहेगा और हमारा जो कांस्टेंट टर्म है ये, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे क्या है, कुछ भी नहीं, मतलब वन है और ये वन ट्वेंटी है, तो वन मल्टीप्लाई वन ट्वेंटी कितना आपको मिलेगा, वन ट्वेंटी मिलेगा, ठीक है। तब हमें वन ट्वेंटी, अभी हमें क्या करना है, ये जो वन ट्वेंटी रहेगा उसका हमें फैक्टर निकालना है, ठीक है। और उसका जो फैक्टर है उसका एडिशन या तो सब्ट्रैक्शन जो हम करेंगे तो आंसर ट्वेंटी थ्री आना चाहिए। देखो मैं आपको समझाता हूँ कैसे। हमने जब वन मल्टीप्लाई वन ट्वेंटी किया हमें क्या मिला, वन ट्वेंटी मिला, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसके फैक्टर्स निकालने हैं। तो कैसे करेंगे, देखो सबसे पहले आप किस नंबर को किससे मल्टीप्लाई करोगे आपको वन ट्वेंटी मिलने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखो टेबल पढ़ो, आपको देखो जो टेबल आप पढ़ोगे ना जहाँ पर वन ट्वेंटी आ रहा है वो लिख दो। तो देखो हम ट्वेल्व का अगर टेबल पढ़ेंगे तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय टेन आपका क्या आता है, हंड्रेड एंड ट्वेंटी आता है। देखो तो ट्वेल्व प्लस टेन क्या होगा, ट्वेल्व प्लस टेन आपका होता है ट्वेंटी टू, जो क्या है हमारा ट्वेंटी थ्री नहीं है, तो मतलब कि हम ट्वेल्व प्लस टेन करके नहीं मिल रहा है हमें। ट्वेल्व माइनस टेन भी करोगे तो भी आपको क्या मिलेगा, टू मिलेगा, तो हमें ट्वेंटी थ्री आंसर नहीं मिल रहा है। अब चलो दूसरा नंबर देखते हैं, दूसरा फैक्टर निकालते हैं। तो फिफ्टीन मल्टीप्लाई बाय एट आपका क्या होता है, ये भी वन ट्वेंटी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जब आप फिफ्टीन प्लस एट करोगे आपको क्या आंसर मिल रहा है, ट्वेंटी थ्री मिल रहा है, है कि नहीं। तो इसका मतलब ये हुआ, हम ऐसे लिख सकते हैं कि अगर हमें ये हमारा आंसर चाहिए क्या, माइनस ट्वेंटी थ्री, अगर हमें माइनस ट्वेंटी थ्री चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, fifteen minus eight, sorry fifteen plus eight करना पड़ेगा। लेकिन हमें आंसर क्या चाहिए, माइनस में चाहिए, ठीक है। तो माइनस में हमें कब आंसर मिलेगा, जब हम दोनों को माइनस में रखेंगे, ठीक है। माइनस फिफ्टीन माइनस एट, तो माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो फिफ्टीन प्लस एट होगा, आंसर क्या आएगा, माइनस ट्वेंटी थ्री, क्योंकि साइन ऑफ ग्रेटर नंबर, तो दोनों ही माइनस है तो हमारा आंसर माइनस में आएगा। क्लियर हो गया, समझ गया। तो हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस फिफ्टीन और माइनस एट लिखना पड़ेगा। तो अब हम कैसे लिखने वाले हैं, यहाँ पर इक्वल टू का साइन डालते हैं, एम स्क्वायर ये एज इट इज आएगा, एम स्क्वायर। अब ये माइनस ट्वेंटी थ्री एम की जगह ये आ जाएगा क्या, माइनस फिफ्टीन एम, यहाँ पर minus fifteen m minus eight m, यहाँ पर minus eight m plus one twenty. अभी हमें क्या करना है, इसमें दो दो का सेट बना लेना है। कैसे हम बनाएंगे, यहाँ पर देखो एम स्क्वायर ये वाला एक सेट बन जाएगा माइनस फिफ्टीन एम और एट एम प्लस ट्वेंटी ये वाला एक सेट बन जाएगा, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका सेट बना लिए, हम अभी इनमें से कॉमन निकाल लेंगे जो कॉमन बाहर आएगा। तो देखो इसमें क्या कॉमन है, इसके पास भी एम है, इसके पास भी एम है, तो एम कॉमन आ जाएगा, एम बाहर आ जाएगा, ब्रैकेट में क्या बचेगा, एम स्क्वायर है तो एक एम बाहर आया, अंदर क्या बचा, एम बचा, माइनस का साइन, अब देखो एक एम तो बाहर आ गया है तो अंदर सिर्फ क्या बचा? फिफ्टीन, तो यहाँ पर फिफ्टीन, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है देखो, यहाँ पर एम तो एक ही के पास है, तो हम क्या करेंगे, नंबर को कॉमन लेने वाले। तो यहाँ पर क्या है, एट है और यहाँ पर वन ट्वेंटी है, तो हम क्या करेंगे, एट को बाहर कॉमन ले लेंगे, ठीक है, किसको, माइनस एट को लेंगे, ठीक है। तो ये माइनस एट हमारा कॉमन आ गया बाहर, और अंदर क्या बचता है बताओ, माइनस एट अगर बाहर आया, अंदर सिर्फ बचा एम। अब देखो हमने क्या किया है, बाहर माइनस एट कॉमन लिया है, तो अंदर क्या है देखो, जब भी आप बाहर अगर नेगेटिव साइन आपका रहेगा ना, अगर कॉमन ले रहे हो और पर नेगेटिव रहा तो अंदर के सारे साइन चेंज हो जाएंगे, क्योंकि देखो यहाँ पर माइनस था तो इसका प्लस हो गया, अब यहाँ पर प्लस है तो इसका ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब एट के टेबल में हंड्रेड एंड ट्वेंटी कब आता है, आप कौन सा एट का टेबल पढ़ो, हंड्रेड एंड ट्वेंटी कब आता है, एट फिफ्टीन ज़ार हंड्रेड एंड ट्वेंटी होता है। क्लियर, समझ गए आप, इक्वल टू का साइन। अब हम क्या करते हैं, अगले स्टेप में क्या करना है, ये जो दोनों है इसको कॉमन ले लो, क्या रहेगा हमारा एम माइनस फिफ्टीन, और जो ब्रैकेट के बाहर है इसको ब्रैकेट के अंदर ले लो, क्या है m minus eight minus eight. तो ये आपका फाइनल आंसर है, ठीक है, m minus fifteen m minus eight. तो देखो किसी किसी का कैसे आया होगा आंसर, एम माइनस एट पहले आया होगा, एम माइनस फिफ्टीन बाद में आया होगा, तो कुछ फर्क नहीं पड़ता है, दोनों बात सेम है। क्लियर। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, देखते हैं नेक्स्ट में हमें क्या दिया गया है एट्थ में। तो यहाँ पर एट्थ में हमें दिया गया है m square minus twenty five m plus hundred. तो इसको हमें फैक्टराइज करना है, तो कैसे करेंगे, सबसे पहले स्क्वायर वाला जो आपको कोएफिशिएंट है और ये कांस्टेंट टर्म, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। तो स्क्वायर के पास कुछ भी नहीं, मतलब वन है, तो वन मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड क्या रहेगा आपका, हंड्रेड ही आएगा। अब हमें क्या करना है, इसका फैक्टर्स निकालना है, तो हंड्रेड का फैक्टर निकालो। देखो अगर आप किससे मल्टीप्लाई करोगे आपको हंड्रेड मिलेगा, कौन से नंबर को किससे करोगे, तो अगर आप देखोगे, आ, सबसे पहले देखो हम टेबल में देखेंगे तो टेन मल्टीप्लाई बाय टेन आपको क्या मिलता है, हंड्रेड मिलता है। अब आपको क्या करना है, ये जो फैक्टर आपका है इसको ऐड करके, ये दोनों को ऐड करके या तो सब्ट्रैक्ट करके आपका आंसर ये आना चाहिए, क्या माइनस ट्वेंटी फाइव एम, ये जो आपका मिडल वाला, ये मिडल वाला जो कोएफिशिएंट है ये आपका आना चाहिए आंसर, ठीक है। तो देखो टेन प्लस टेन आपका क्या आएगा, ट्वेंटी आएगा, तो हमें ट्वेंटी फाइव चाहिए, टेन माइनस टेन जीरो आएगा, तो मतलब कि ना माइनस करके ना प्लस करके हमें ये नहीं मिल रहा है, तो हम अगले फैक्टर, अगला फैक्टर निकालते हैं। तो देखो अगला क्या रहेगा, ट्वेंटी से अगर आप ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय फाइव करोगे तो आपको क्या मिलता है, हंड्रेड मिलता है, ठीक है। ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय फाइव क्या आपको होता है, हंड्रेड होता है। तो देखो ट्वेंटी प्लस फाइव अगर आप कर रहे हो तो आपको क्या मिल रहा है, ट्वेंटी फाइव मिल रहा है, मिल रहा है कि नहीं। तो इसका मतलब ये हुआ, ये वाले फैक्टर को हम यूज कर सकते हैं ये कोएफिशिएंट को लाने के लिए। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे कि अगर हमें ट्वेंटी फाइव चाहिए, क्या चाहिए, ट्वेंटी फाइव नहीं, क्या माइनस ट्वेंटी फाइव अगर चाहिए, माइनस ट्वेंटी फाइव अगर हमें चाहिए तो क्या करना पड़ेगा हमें, ये जो ट्वेंटी प्लस फाइव करना पड़ेगा, लेकिन हमें क्योंकि आंसर हमारा नेगेटिव में चाहिए, इसके लिए हमें दोनों को माइनस साइन देना पड़ेगा, इसको भी इसको भी। तो माइनस ट्वेंटी माइनस फाइव क्या होता है? माइनस माइनस प्लस होता है तो ट्वेंटी प्लस फाइव आपको क्या मिलेगा? ट्वेंटी फाइव, क्योंकि दोनों के पास माइनस की साइन है तो आपका आंसर माइनस ट्वेंटी फाइव आएगा। क्लियर? समझ गए आप? अब हम क्या कर सकते हैं अगले स्टेप में माइनस ट्वेंटी फाइव की जगह ये दोनों नंबर लिख सकते हैं। कैसे करेंगे? इक्वल टू का साइन डालो, पहले क्या है एम स्क्वायर, अब देखो क्या लिखेंगे माइनस ट्वेंटी, इसकी जगह हम लिखेंगे माइनस ट्वेंटी एम, तो माइनस ट्वेंटी एम, उसके बाद क्या माइनस फाइव एम, तो माइनस फाइव एम, लास्ट में as it is plus hundred. Okay, ठीक है। अगला स्टेप का आपका क्या रहेगा अभी, इनको हम क्या करेंगे दो दो का सेट बना लेंगे। कैसे हम बनाएंगे, यहां पर देखो ये दो सेट बन जाएगा और ये दो सेट बन जाएगा। अब इन दोनों सेट में से हम क्या करेंगे, जो कॉमन बाहर निकलेगा उसको कॉमन रखेंगे, बाकी ब्रैकेट में डाल देंगे। तो देखो इन दोनों के पास क्या कॉमन है, एम एम, दोनों के पास एम है तो एम कॉमन आ जाएगा। ब्रैकेट में क्या बचेगा, एम स्क्वायर है, मतलब कि दो एम है तो एक एम बाहर गया तो अंदर क्या बचेगा, सिर्फ एम। अब देखो क्योंकि ब्रैकेट के बाहर प्लस का साइन है तो ब्रैकेट के अंदर वही साइन रहेगा, चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पर माइनस है तो ये भी माइनस ही आएगा। अब एम क्योंकि बाहर चला गया, बचेगा क्या, सिर्फ ट्वेंटी। अब आगे क्या है देखो, यहाँ पर एक के पास ही एम है तो एम तो कॉमन नहीं ले सकते, और क्या हम कॉमन ले सकते हैं, दोनों के पास देखो नंबर है, तो हम क्या करेंगे, ऐसा नंबर कॉमन बाहर लेंगे जो मल्टीप्लाई करके हमें आंसर ये दोनों ही मिले। तो देखो अगर आप ध्यान से देखोगे, हम माइनस फाइव जो है ये बाहर कॉमन ले सकते हैं ना, क्योंकि माइनस फाइव वन ज़र फाइव रहेगा और मल्टीप्लाई किससे मल्टीप्लाई करोगे हंड्रेड मिलेगा, फाइव को ट्वेंटी से करो, करोगे तब। तो हम माइनस फाइव को बाहर कॉमन ले लेते हैं। अब देखो क्योंकि आपने ब्रैकेट के बाहर माइनस फाइव कॉमन लिया, माइनस, अब ब्रैकेट के अंदर सारी साइन चेंज हो जाएगी। इसके पास माइनस की साइन थी तो ब्रैकेट के अंदर प्लस की आएगी, तो क्योंकि फाइव बाहर आ गया तो अंदर बचेगा सिर्फ एम। अब देखो ब्रैकेट के अंदर, सॉरी ब्रैकेट के बाहर प्लस की साइन थी तो अंदर माइनस की आएगी, क्योंकि बाहर आपने माइनस लिया तो अंदर सारी साइन चेंज हो रही है। तो फाइव किससे मल्टीप्लाई करोगे आपको हंड्रेड मिलेगा, ट्वेंटी से। क्लियर, समझ गया? चलो अगले स्टेप पर चलते हैं। अभी क्या करेंगे, जो दोनों है इसको कॉमन ले लेते हैं। क्या था, m minus twenty, m minus twenty, तो एम माइनस ट्वेंटी कॉमन ले लिए। अब जो ब्रैकेट के बाहर है उसको अंदर ले लेते हैं, क्या है, एम माइनस फाइव, तो एम माइनस फाइव, इतना सिंपल है। यही बस ये तीन स्टेप का ये आपका सम है, ऐसे सॉल्व करना है। ठीक है, चलो अभी चलते हैं नाइन्थ वाले पर, देखते हैं नाइन्थ में हमें क्या दिया गया है। यहाँ पर देखो तो नाइन्थ में आपको दिया गया है यहाँ पर three x square plus fourteen x plus fifteen. ठीक है, तो हमें क्या करना है, स्क्वायर का स्क्वायर टर्म जो है ये, ये स्क्वायर का जो ये कोएफिशिएंट है ये, और कांस्टेंट टर्म का है जो, इस, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पर क्या है, थ्री है, यहाँ पर फिफ्टीन है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे थ्री मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन, क्या आपको मिलेगा बताओ, फोर्टी फाइव।
ठीक है, अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा मिला है हमें ये 45, इसका हमें फैक्टर निकालना है। तो देखो आ, आपको देखना है कौन से नंबर को आप मल्टीप्लाई करोगे आपको 45 मिलता है। ठीक है, कौन से टेबल में 45 आता है, आप ऐसा बोल सकते हो। तो देखो एक तो हमारा नंबर है नाइन फाइव ज़ार फोर्टी फाइव या फाइव नाइन ज़ार फोर्टी फाइव आप बोल सकते हो। तो देखो 45 में मिला। अब हमें क्या करना है, जो हमें ये फैक्टर मिला है इनको ऐड करके या सब्ट्रैक्ट करके आपका आंसर ये आना चाहिए। ठीक है, तो नाइन प्लस फाइव क्या होता है, फोर्टीन होता है। इसका मतलब ये हुआ कि हम ये वाला जो फैक्टर है ये यूज कर सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि इसका एडिशन करके हमें क्या मिल रहा है, फोर्टीन मिल रहा है। तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि अगर हमें फोर्टीन चाहिए, क्या है, प्लस फोर्टीन है, ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक वाले कोएफिशिएंट को हम रखेंगे नाइन और दूसरे वाले को रखेंगे फाइव, और दोनों क्या रहेगा, प्लस में रहेगा, क्योंकि हमारा आंसर हमें प्लस में चाहिए। तो नाइन प्लस फाइव क्या होगा, फोर्टीन होगा। सिंपल है इतना। तो हम क्या करने वाले हैं अभी अगले स्टेप में, यहां पर लिखेंगे three x square, x square वाला टर्म वैसे ही रहेगा, और जो ये आपका मिडल टर्म है इसका कोएफिशिएंट चेंज हो जाएगा, एक प्लस नाइन आएगा एक प्लस फाइव आएगा। तो एक प्लस नाइन एक्स आएगा और दूसरा वाला प्लस फाइव एक्स आएगा, क्योंकि नाइन प्लस फाइव फोर्टीन होता है। ठीक है, लास्ट वाला जो रहेगा कांस्टेंट टर्म वो चेंज नहीं होगा, वो plus fifteen as it is रहेगा। क्लियर। अब अगले स्टेप में क्या करना है आपको, दो दो के सेट बना लेने हैं, ये स्टार्टिंग के दो और ये लास्ट के दो सेट बन गए दो दो। अब इनमें से देखना है कॉमन क्या बाहर आ रहा है, वो ब्रैकेट के बाहर रखना, बाकी ब्रैकेट के अंदर। तो देखो यहां भी एक्स है, यहां भी एक्स है, दोनों के पास एक्स है और दोनों के पास नंबर भी है थ्री थ्री। तो हम यहां से थ्री एक्स को बाहर कॉमन ले सकते हैं। देखो थ्री एक्स को हमने बाहर कॉमन ले लिया, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा आपका, यहां पे देखो थ्री और एक्स को बाहर ले लिया तो बचेगा क्या, क्योंकि एक्स स्क्वायर है तो एक एक्स बाहर गया और थ्री भी बाहर गया, अंदर सिर्फ बचेगा एक्स। अब देखो ब्रैकेट के बाहर प्लस की साइन है तो अंदर साइन कोई भी चेंज नहीं होगी, तो प्लस ही रहेगा। अब यहां पर क्या है, नाइन है और यहां पर क्या है, एक्स है, तो एक एक्स बाहर आ गया और थ्री बाहर है, तो किससे मल्टीप्लाई करोगे आपको नाइन मिलेगा, थ्री से। तो ब्रैकेट के अंदर हमें क्या मिलता है, एक्स प्लस थ्री। ठीक है, क्लियर हो गया। अब अगले इस पर आते हैं। देखो यहां पर एक्स एक ही के पास है, दूसरे के पास एक्स नहीं है, तो इसके लिए क्या होगा, हम सिर्फ नंबर को बाहर ले सकते हैं। तो हम देखो यहां से फाइव को बाहर कॉमन ले सकते हैं, प्लस फाइव को, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, फाइव बाहर आ गया तो अंदर बचेगा एक्स प्लस, किससे मल्टीप्लाई करोगे फाइव को फिफ्टीन मिलेगा थ्री से। क्लियर। अब क्या करना है अगले स्टेप में, ये जो कॉमन है उसको लिख दो यहां पर, x plus three, x plus three लिख दो, एक्स प्लस थ्री। अब जो ब्रैकेट के बाहर है थ्री एक्स प्लस फाइव उसको अंदर ले लो, थ्री एक्स प्लस फाइव। इतना सिंपल है, इसको आपको ऐसे सॉल्व करना है, ठीक है, समझ गए। चलो अभी चलते हैं टेंथ वाले पर, देखते हैं टेंथ में हमें क्या दिया गया है। ध्यान से देखो यहाँ पर, तो यहाँ पर देखो आपको टेंथ में क्या दिया गया है, two x square plus x minus forty five. हमें क्या करना है, इसका फैक्टर निकालना है। सेम, सेम स्टेप करेंगे हम, एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो और कांस्टेंट टर्म दोनों पहले मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर देखो क्या है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, ये स्क्वायर वाला कोएफिशिएंट क्या है, टू है, तो यहाँ पर टू मल्टीप्लाई बाय कांस्टेंट क्या है, फोर्टी फाइव है, तो मल्टीप्लाई बाय हमारा हो जाएगा फोर्टी फाइव। तो यहाँ पर हम फोर्टी फाइव लिख देंगे। तो टू मल्टीप्लाई बाय फोर्टी फाइव क्या होता है आपका, नाइन्टी होता है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, नाइन्टी का फैक्टर निकालना है और वो फैक्टर को ऐड करके सब्ट्रैक्ट करके हमारा ये वाला कोएफिशिएंट आना चाहिए, मिडल वाला। तो मिडल में कुछ भी नहीं, मतलब वन है, मतलब वन आना चाहिए हमारा आंसर। तो चलो करते हैं, यहाँ पर देखो ध्यान से। अब नाइन्टी का पता है, सबसे पहले तो आप वन मल्टीप्लाई बाय नाइन्टी करोगे आपको नाइन्टी मिलेगा, लेकिन वन प्लस नाइन्टी क्या होता है, नाइन्टी वन होता है, या नाइन्टी माइनस वन करोगे तो एटी नाइन होगा, मतलब कि आपको वन नहीं मिल रहा है। तो अगले नंबर पर चलते हैं। अब अगला टेबल कौन सा आएगा आपका, देखो टेन मल्टीप्लाई बाय नाइन अगर आप करोगे तो आपको क्या मिलता है, टेन मल्टीप्लाई बाय नाइन अगर आप करोगे तो भी आपको नाइन्टी मिलेगा। तो ध्यान से देखो, अगर हम यहाँ पर टेन माइनस नाइन करेंगे तो क्या मिलेगा, वन मिलेगा, जो हमें चाहिए। इसका मतलब ये हुआ, जो ये फैक्टर हमने निकाला है इसको यूज कर सकते हैं। क्या है ये, हमें क्या चाहिए, प्लस वन चाहिए। तो प्लस वन अगर हमें चाहिए तो हम क्या कर सकते हैं, ये वाला हमारा फैक्टर यूज कर सकते हैं, टेन नाइन। इसको हम क्या करेंगे, टेन माइनस नाइन करेंगे तो हमारा आंसर आएगा प्लस वन में। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अभी अगले स्टेप में ये, ये जो हमारा मिडल, मिडल टर्म है इसकी जगह हम टेन और माइनस नाइन लिख सकते हैं। क्लियर। चलो इक्वल टू का साइन, स्क्वायर वाला term as it is two x square. अब देखो यहां पर हम क्या लिखेंगे, पहले plus ten x, plus ten x, फिर क्या माइनस, तो माइनस नाइन एक्स, फिर constant term as it is minus forty five. देखा आपने, टेन माइनस नाइन क्या होता है, वन होता है। तो हमने ये मिडल टर्म की जगह ये लिख दिया है। क्लियर, समझ गए आप। चलो अगले स्टेप पर चलते हैं। अगले स्टेप में क्या करना है आपको, ये दो आपको सेट बना लेना है, ये पहले का दो और लास्ट का दो, सेट बन गया। अब हमें क्या करना है, देखना है इनमें से कॉमन कौन सा आ रहा है। तो सबसे पहले देखो दोनों के पास एक्स है तो एक्स एक कॉमन आ जाएगा बाहर, और दोनों के पास नंबर भी है। तो देखो यहां से अगर हम टू बाहर ले तो यहां से टू बाहर आ जाएगा, और यहां से भी हम देखो टू फाइव टेन होता है तो यहां से भी टू को हम कॉमन ले सकते हैं। तो इसका मतलब हम बाहर टू एक्स कॉमन ले लेंगे और ब्रैकेट में क्या बचेगा, अब देखो टू भी बाहर है, एक्स भी बाहर है, एक्स स्क्वायर है मतलब दो एक्स था, एक एक्स बाहर है और टू बाहर है, तो अंदर क्या बचेगा, सिर्फ एक एक्स, क्योंकि बाहर प्लस का साइन है तो साइन चेंज नहीं होगा, प्लस ही रहेगा। अब एक्स बाहर गया, अंदर क्या बचा, सिर्फ टेन, नहीं नहीं टेन नहीं बचेगा, देखो एक्स बाहर गया और टू भी बाहर है, तो क्या टू के टेबल में आप मल्टीप्लाई करोगे टेन आएगा, टू फाइव ज़ा टेन होता है, क्लियर? इतना ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर देखो आपका क्या है, माइनस नाइन एक्स है और यहाँ पर माइनस फोर्टी फाइव है। तो आप देखोगे दोनों के पास एक्स तो नहीं है, तो एक्स कॉमन नहीं लेंगे हम। देखो ये माइनस नाइन है, ये माइनस फोर्टी फाइव है, तो हम अगर माइनस नाइन को बाहर कॉमन ले ले तो यहाँ पर देखो नाइन आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो नाइन वन ज़र नाइन होता है और फोर्टी फाइव आता है क्या नाइन के टेबल में, नाइन फाइव ज़र फोर्टी फाइव, हाँ होता है। तो इसके लिए हम माइनस नाइन बाहर कॉमन ले सकते हैं। ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस की साइन है तो अंदर सारी साइन उल्टी हो जाएगी। यहाँ पर माइनस नाइन एक्स था तो यहाँ पर प्लस एक्स आ जाएगा, तो सिर्फ हम एक्स लिखेंगे, ठीक है। नाइन तो ऑलरेडी बाहर है ना, तो अंदर बचेगा एक्स। यहाँ पर माइनस का साइन था क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस का साइन तो अंदर प्लस आ जाएगा। अब नाइन किससे आप मल्टीप्लाई करोगे फोर्टी फाइव मिलेगा, नाइन फाइव ज़ार फोर्टी फाइव। क्लियर, समझे आप? अगले स्टेप पर चलते हैं, इक्वल टू का साइन। अब हमें क्या करना है, ये जो दोनों कॉमन है इसको ले लेना है यहाँ पर एक्स प्लस फाइव और बाहर क्या ब्रैकेट के उसको अंदर ले लो टू एक्स माइनस नाइन, तो ब्रैकेट के अंदर two x minus nine. Simple था कि नहीं बताओ? इस तरीके से आपको सॉल्व करना है आपका टेंथ वाला। अभी चलते हैं इलेवेंथ वाले पर, चलो देखते हैं इलेवेंथ में क्या दिया गया हमें यहाँ पर। तो देखो इलेवेंथ में हमें दिया गया है twenty x square minus twenty six x plus eight. तो इसके, इसको हमें फैक्टराइज करना है। तो देखो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे सब में क्या है, हमें सब में कोएफिशिएंट दिख रहा है ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स, एट। तो इसमें से पहले हम कॉमन एक नंबर निकाल सकते हैं। अपने ये जो हम सम करें इसको और ज़्यादा सिंपली सिंपल करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले देखो इन सब में से हम कुछ कॉमन ले सकते हैं, क्या टू कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सब में से टू टू कॉमन ले लेंगे ताकि हमें और सिंपल हो करते हुए। तो टू कॉमन लेंगे, अंदर क्या बचेगा आपके ब्रैकेट के अंदर, यहाँ पे क्या था ट्वेंटी एक्स स्क्वायर था, तो यहाँ पे टू से क्या मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी आएगा, तो टेन एक्स स्क्वायर यहाँ पर सिर्फ बचेगा। यहाँ पर क्या था माइनस ट्वेंटी सिक्स था, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टू से आप किसको मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी सिक्स मिलेगा, बताओ। आप अगर टू से थर्टीन को मल्टीप्लाई करोगे, थर्टीन टू से ट्वेंटी सिक्स, तो यहाँ पे थर्टीन एक्स बचेगा। अब यहाँ पर प्लस एट था तो क्या होगा टू फोर ज़ार एट होता है, तो यहाँ पर फोर आ जाएगा, सिंपल। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, टू को बाहर रहने देंगे, इतने को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इक्वल टू का साइन, हमें करना क्या होता है सबसे पहले ध्यान दो, ये स्क्वायर वाला जो कोएफिशिएंट है और कांस्टेंट टर्म, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो देखो टेन मल्टीप्लाई बाय फोर कितना हो जाएगा आपका, टेन फोर ज़ार क्या होता है आपका फोर्टी, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, ये फोर्टी का हमें फैक्टर निकालना है। तो देखो फोर्टी कब आता है, किस नंबर से आप मल्टीप्लाई करोगे आपको फोर्टी मिलता है। सबसे पहले देखो फाइव एट ज़ार क्या होता है, उससे पहले देखो फोर मल्टीप्लाई बाय टेन आपका आता है, क्या आता है फोर्टी आता है। लेकिन फोर प्लस टेन आपको क्या मिलेगा, फोर्टीन मिलेगा। हमें क्या चाहिए, माइनस थर्टीन चाहिए। फोर माइनस टेन करोगे तो भी आपको थर्टीन नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो मतलब कि ये फैक्टर हम नहीं यूज कर सकते। अब अगला फैक्टर निकालते हैं, तो फाइव मल्टीप्लाई बाय एट क्या होता है, फोर्टी होता है, ठीक है। तो यहां पर देखो five multiply by eight forty होता है, तो फाइव, फाइव प्लस एट आपको क्या मिलता है, थर्टीन मिलता है। तो मतलब ये वाला फैक्टर हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब हम ऐसे लिख सकते हैं कि अगर हमें क्या चाहिए, माइनस थर्टीन चाहिए, ये वाला कोएफिशिएंट चाहिए, तो अगर हमें माइनस थर्टीन चाहिए तो हम क्या कर सकते हैं, ये फाइव प्लस एट कर सकते हैं, फाइव एट। लेकिन क्योंकि हमारा आंसर हमें क्या चाहिए, माइनस में चाहिए, तो हम दोनों को माइनस में रखेंगे, माइनस फाइव माइनस एट, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है तो फाइव प्लस एट क्या होगा, थर्टीन होगा, क्योंकि दोनों के पास माइनस की साइन है तो आंसर माइनस में आएगा, माइनस थर्टीन। क्लियर, समझ गए आप? टू को बाहर ही रखो, तो अंदर का हम स्टेप करते हैं। क्या है पहले ten x square as it is आ जाएगा, स्क्वायर वाला टर्म। अब जो ये हमारा मिडल वाला जो ये टर्म है, इसके पहले तो आ जाएगा माइनस फाइव एक्स, तो हम यहाँ पर लिखेंगे माइनस फाइव एक्स, फिर क्या आएगा माइनस एट एक्स। देखो ये जो आपका है ना, ये वेरिएबल ऐसे ही रहेगा, खाली कोएफिशिएंट चेंज होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस एट एक्स, लास्ट में क्या है प्लस फोर। क्लियर। अभी अगले स्टेप में हमें क्या करना है, टू बाहर ही रहेगा, ब्रैकेट के अंदर देखो अभी हमें क्या करना है, दो दो का सेट बना लेना है, जैसे हम करते हैं, ये स्टार्टिंग का दो सेट और एंडिंग का दो सेट, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये सेट बना के देखेंगे क्या कॉमन इनमें से आ रहा है। देखो दोनों के पास एक्स है तो एक्स तो कॉमन आएगा ही, और दोनों के पास नंबर भी है। अगर हम देखो यहाँ से क्या कॉमन ले सकते हैं बाहर, बताओ। देखो एक के पास फाइव, एक के पास टेन है, तो मतलब कि हम फाइव को कॉमन ले सकते हैं बाहर, ठीक है। तो अगर हम फाइव को कॉमन लेंगे तो दोनों आपका जो ब्रैकेट के अंदर रहेगा वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो कैसे होगा, देखो एक्स तो कॉमन लिया और फाइव भी लिया, तो हम क्या ले रहे हैं बाहर कॉमन, फाइव एक्स ले रहे हैं, ब्रैकेट के अंदर क्या आ जाएगा। अब देखो एक एक्स कॉमन आ गया है, ठीक है, तो बचेगा सिर्फ एक एक्स, और यहाँ से टेन और बाहर फाइव है, तो किससे फाइव को मल्टीप्लाई करोगे आपको टेन मिलेगा, फाइव टू ज़ार आपका होता है टेन, और एक एक्स बाहर है तो अं-, अंदर बचेगा सिर्फ एक एक्स क्योंकि स्क्वायर है, ठीक है। अब आगे क्या है देखो फाइव एक्स तो हमने बाहर कॉमन ले लिया है, यहाँ पर क्या था फाइव एक्स ही था, तो मतलब यहाँ पर क्या बचेगा माइनस वन बचेगा, क्योंकि five x multiply by one क्या होता है आपका माइनस फाइव एक्स होता है। क्लियर। अब आगे चलते हैं, यहाँ पर क्या है minus eight x plus four, तो देखो एक्स एक्स तो दोनों के पास नहीं है, वेरिएबल दोनों के पास नहीं है, तो इसके लिए हम वेरिएबल नहीं, एक्स एक्स कॉमन नहीं ले पाएंगे, नंबर ले पाएंगे। यहाँ पर क्या है आपका, यहाँ पर एट है, यहाँ पर फोर है, तो देखो आ, अगर हम फोर को बाहर कॉमन लेंगे तो देखो फोर के टेबल में दोनों आता है, फोर भी आता है और एट भी आता है, फोर वन ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, तो हम फोर को बाहर कॉमन ले सकते हैं। हम क्या करेंगे माइनस, देखो यहाँ माइनस है तो माइनस को बाहर कॉमन ले लेंगे, माइनस फोर, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, अब देखो एक्स को हमने बाहर नहीं लिया तो एक तो एक्स बचेगा और एट कब आता है फोर टू ज़ार एट आता है, तो अंदर बचेगा two x, four to ज़ार एट एक्स, देखो अंदर टू एक्स बचा। अब यहाँ पर क्या है प्लस का साइन है, क्योंकि बाहर माइनस का साइन है तो अंदर वाला साइन चेंज हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब फोर के टेबल में एक्स कब आता है, सॉरी फोर कब आता है, फोर वन ज़ार फोर होता है, तो यहाँ पर सिर्फ वन बचेगा। क्लियर, ब्रैकेट क्लोज। अब अगला स्टेप क्या रहेगा देखो ध्यान से, टू एज इट इज़ अब ब्रैकेट के अंदर क्या चेंजेस होंगे? सबसे पहले देखो, जो ये कॉमन वाला है, उसको हम एक बार लिख देंगे टू एक्स माइनस वन अब जो ब्रैकेट के बाहर है, उसको अंदर ले लेते हैं तो क्या था? फाइव एक्स माइनस फोर तो ये फाइव एक्स माइनस फोर अब अगर आप चाहो तो ब्रैकेट को ओपन कर सकते हो। कैसे? हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, देखो ध्यान से। Two two x minus one five x minus four. Clear हो गया? ये भी इतना सिंपल था। लग रहा था डिफ़िकल्ट, लेकिन एकदम सिंपल है कि नहीं बताओ। चलो, अभी चलते हैं हम ट्वेल्थ वाले पर, लास्ट वाला जो हमारा है, उस पर चलते हैं। देखते हैं क्या दिया गया हमें ट्वेल्थ में। तो देखो, ट्वेल्थ में हमें दिया गया है यहाँ पर forty four x square minus x minus three. हमें क्या करना है? इसका इसको फैक्टराइज करना है। तो कैसे करेंगे? ये भी सिंपल है। देखो, सबसे पहले स्क्वायर वाला जो कोएफिशिएंट है और कांस्टेंट टर्म दोनों को मल्टीप्लाई करना है तो forty four multiply by three हमें इसको मल्टीप्लाई करना है। तो forty four multiply by three आपका क्या होगा? यहाँ पर लिख, लिखते हैं साइड में। तो यहाँ पर forty four multiply by three तो देखो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व तो टू यहाँ पर वन कैरी हुआ थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन तो हमें क्या मिले? Hundred hundred and thirty two तो अभी हमें इसका फैक्टर निकालना है। तो फैक्टर कैसे निकालेंगे? ध्यान से देखो। सबसे पहले अगर आप देखोगे one multiply by hundred and thirty two आपका क्या होता है? हंड्रेड एंड थर्टी टू होता है। तो इनको ऐड करोगे तो हंड्रेड एंड थर्टी थ्री आएगा। हमें क्या करना है? मिडल जो कोएफिशिएंट है वो लाना है। तो यहाँ पर क्या है? वन है। कुछ भी नहीं मतलब वन है। वन लाना है। तो इसको ऐड या सब्ट्रैक्ट करो, आपको वन तो आएगा नहीं। तो अगला देखते हैं हमें फैक्टर क्या मिलेगा। अगला फैक्टर अगर आप देखोगे आपको मिलने वाला है इलेवन के टेबल में आएगा। देखो इलेवन मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व क्या होता है? इलेवन मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व आपका हंड्रेड एंड थर्टी टू होता है। आप चेक कर सकते हो, ठीक है? तो देखो मैं आपको चेक अगर कराना है मैं आपको करके दिखा देता हूँ साइड में। यहाँ पर देखो इलेवन मल्टीप्लाई बाय अगर आप ट्वेल्व करो तो देखो ट्वेल्व वन ज़ार क्या होता है? ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व का टू यहाँ पर वन कैरी ओवर और ट्वेल्व वन ज़ार टू, सॉरी ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व प्लस वन लेके थर्टीन हुआ ना हंड्रेड एंड थर्टी टू। तो इसके लिए हमने यहाँ पर लिखा है हंड्रेड एंड थर्टी टू। तो देखो eleven plus eleven plus twelve क्या होता है? आपका इलेवन प्लस अगर ट्वेल्व करोगे तो ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, ठीक है? लेकिन हमें क्या चाहिए? वन चाहिए। तो चलो माइनस करके देखते हैं। तो अगर आप इलेवन माइनस ट्वेल्व करोगे तो क्या आपको मिलेगा? या ट्वेल्व माइनस इलेवन करोगे तो आपको क्या मिलेगा? वन मिलेगा। तो इसका मतलब हम ये वाला फैक्टर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसको हम जब माइनस करेंगे, ट्वेल्व माइनस इलेवन कर रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है? यहाँ पर वन मिल रहा है, ठीक है? तो अगर हमें ये क्या है, यहाँ पर कोएफिशिएंट क्या है? माइनस वन है। तो अगर हमें माइनस वन चाहिए, क्या माइनस वन अगर हमें चाहिए तो हम क्या कर सकते हैं?
यहाँ पर हमारे पास क्या है? इलेवन है, यहाँ पर क्या ट्वेल्व है। तो हम इलेवन ये प्लस में रहेगा और ये माइनस में रहेगा, माइनस ट्वेल्व ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है? तो देखो, ये अगर माइनस में हमारा जो ट्वेल्व है और ये अगर प्लस में है तो आप अगर माइनस करोगे, प्लस माइनस क्या होता है? माइनस होता है। तो ट्वेल्व माइनस इलेवन आपको क्या मिलेगा? वन मिलेगा, माइनस वन मिलेगा, ये वाला आपका आंसर मिलेगा। तो ये मिडल टर्म की जगह हम ये लिख सकते हैं, ये हमारा हमारा कोएफिशिएंट लिख सकते हैं। तो अगले स्टेप में क्या करोगे? इक्वल टू का साइन, स्क्वायर वाला term as it is forty four x square. अब मिडल टर्म की जगह क्या आएगा? इलेवन आएगा और माइनस ट्वेल्व आएगा, तो ये वेरिएबल वैसे ही रहेगा। तो पहले क्या आप क्या लिखोगे? प्लस इलेवन एक्स और उसके बाद क्या रहेगा? माइनस ट्वेल्व एक्स, लास्ट में क्या है? Minus three, constant term as it is, equal to का साइन। अब दो दो का सेट बना लो जैसे सब में करते हैं, ये स्टार्टिंग का दो और ये एंडिंग का दो, दो दो का सेट हो गया। अब हमें क्या करना है? कॉमन लेना है बाहर। तो देखो यहाँ पर एक्स एक्स दोनों के पास है तो एक्स कॉमन आएगा, और हम देखो दोनों के पास नंबर भी ये कोएफिशिएंट भी है, फोर्टी फोर है इलेवन है, तो हम इलेवन को बाहर कॉमन अगर ले ले तो देखो इलेवन के टेबल में ये दोनों आता है, eleven one ज़ा इलेवन, इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, तो हम इलेवन और एक्स को बाहर कॉमन ले सकते हैं। तो इलेवन एक्स बाहर कॉमन आ गया, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा? इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर होता है, और यहाँ पर एक्स स्क्वायर था, एक वाला एक्स बाहर है तो सिर्फ अंदर एक एक्स बचेगा। अब प्लस का साइन, अब देखो क्योंकि इलेवन एक्स पूरा का पूरा बाहर कॉमन आ गया है तो अंदर सिर्फ वन बचेगा, क्योंकि eleven x multiply one eleven x होता है। क्लियर? अगला स्टेप, अब देखो एक के पास वेरिएबल है दूसरे के पास नहीं है, तो इसका मतलब ये हुआ कि हम वेरिएबल तो कॉमन नहीं ले सकते, नंबर कॉमन लेंगे। तो देखो एक पास एक ट्वेल्व है एक थ्री है, तो अगर हम बाहर थ्री कॉमन ले ले तो देखो दो थ्री के टेबल में दोनों आता है, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो हम बाहर माइनस थ्री कॉमन ले लेंगे, अंदर क्या बचेगा? क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस का साइन है, अंदर सारे साइन चेंज हो जाएंगे। ये माइनस ट्वेल्व एक्स था तो ये हो जाएगा थ्री फोर ज़ा क्या होता है ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और एक्स, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एक्स हमें मिलेगा फिर, ठीक है। अब देखो क्योंकि हमने ब्रैकेट के बाहर माइनस का साइन लिया है तो अंदर हमें ये साइन उल्टा मिलेगा, प्लस मिल जाएगा, ठीक है। अब थ्री के टेबल में थ्री का बताया, थ्री वन ज़ा थ्री होता है, ठीक है। क्लियर? अगले स्टेप में हमें क्या करना है, ये जो कॉमन है ये दोनों को एक बार लिख देना है, four x plus one, bracket के बाहर है वो ब्रैकेट के अंदर ले लो, क्या है ब्रैकेट के बाहर? इलेवन एक्स माइनस थ्री, तो eleven x minus three. Clear? ऐसे आपको सॉल्व करना है, इतना सिंपल है ये। तो इस तरीके से आपको ये पूरा पूरा Practice Set सॉल्व करना है। I hope ये आपको अच्छे से समझा होगा, आप इसके अच्छे से प्रैक्टिस कर लो ताकि अगर, अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.